आप देख रहे हैं UP Crime News, अपराध के खिलाफ जंग।
शासन द्वारा किए गए तबादलों में महोबा के तेज तर्रार व ईमानदार पुलिस अधीक्षक कुंवर अनुपम सिंह के साथ ही एसएसपी वंशराज यादव व सीओ जितेंद्र दुबे का भी तबादला किया गया है। शासन के आदेश पर तीनों अपने नए तैनाती स्थल के लिए रवाना हो गए हैं। तबादले को लेकर पुलिस लाइन सभागार में एक विदाई समारोह का आयोजन किया गया, जिसमें पुलिस अधीक्षक कुंवर अनुपम सिंह सहित अन्य को फूल मालाओं से लादकर उन्हें सम्मानपूर्वक विदाई दी गई। पुलिस अधीक्षक कुंवर अनुपम सिंह ने सभी का आभार व्यक्त किया। सम्मान समारोह को संबोधित करते हुए पुलिस अधीक्षक कुंवर अनुपम सिंह ने कहा कि तबादला होना एक सरकारी प्रक्रिया है और इस प्रक्रिया से सभी को रूबरू होना है। पुलिस अधिकारी कर्मी जहां भी रहें अपने काम को पूरी ईमानदारी और निष्ठा के साथ करें। अपर पुलिस अधीक्षक वंशराज यादव ने कहा कि सरकारी नौकरी में तबादला होना स्वाभाविक है और इससे भी ज्यादा अहम रखता है कि अधिकारी व पुलिसकर्मी अपने काम को समझें और जनता को न्याय दिलाने का काम करें, यही देश के प्रति सच्ची सेवा है। सीओ जितेंद्र दुबे ने कहा कि महोबा में जो अपनापन मिला वह उसके सदैव आभारी रहेंगे और महोबा की कमी हमेशा ही रहेगी। गौरतलब है कि पुलिस अधीक्षक कुंवर अनुपम सिंह का कार्यकाल बेहतर रहा और जनता के बीच आपसी सामंजस्य बनाने के साथ ही सीओ सिटी ने हमेशा बेहतर काम किए और उनके कुशल पर्यवेक्षण में पुलिस ने कई अहम घटनाओं का खुलासा करने में कामयाबी हासिल की। महोबा से संवाददाता अभय राजावत की रिपोर्ट, UP Crime News.